प्रिय संस्कृत मित्राणि, नमः संस्कृताय sanskrit devvani ganga channel पर मेघदूतम् के श्लोकों की व्याख्या चल रही है। तीन श्लोकों तक का हमने चर्चा कर लिया है और आज उसी क्रम में हम अपने चौथे श्लोकों की तरफ बढ़ते हैं। हाँ, यदि इससे पहले यदि हम इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो आइए हमारे साथ वाचन कीजिए कि प्रत्यासन्ने नभसि दयिता जीवितालम्बनार्थी जीमूतेन स्वकुशलमयीं हारयिष्यन् प्रवेत्तिं सप्रत्यग्रै कुटज कुसुमै कल्पितार्घाय यस्मै प्रीतः प्रीति प्रमुख वचनं स्वागतं व्याजहार। प्रीतः प्रीति प्रमुख वचनं स्वागतं व्याजहार। मन्दाक्रान्ता छंद है, चार छह परियति होगी और इस श्लोक का अर्थ होगा कि सह स्वागतम व्याजहार है। सह अर्थात यक्ष, अर्थात वह यक्ष जब वह देखा कि मेघालोके, मेघ को देखकर जब उसके अंदर आलिंगन की इच्छा हुई, तो जब वह मेघ को देखा सानुम पर, अर्थात उस पर्वत के शिखर पर चिपटे हुए मेघ को देखा, सटे हुए मेघ को देखा, तो उस मेघ के अंदर कुछ इच्छाएं जागृत हुई। और क्या क्या इच्छाएं जागृत हुई कि सर्वप्रथम उस मेघ को देखकर व्याजहार किया। बी आंग ह्री धातु लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का है, तो स व्याजहार हुआ किया, क्या किया? स्वागतम। स्वागतम माने स्वागत किया। तो इससे स स्वागतम व्याजहार है, किसका स्वागत किया? मेघ का स्वागत किया। और किस प्रकार से किया, और कुछ इसके विशेषण भी दिए होंगे कि कैसा स्वागतम था। तो प्रीति प्रमुख वचनम स्वागतम व्याजहार। क्लियर है? तो सह स्वागतम व्याजहार, उस यक्ष ने स्वागत किया। और कैसा स्वागत किया कि प्रीतः प्रीति प्रमुख वचनम स्वागतम व्याजहार।
व्याजहार। सबसे पहले प्रीतः प्रसन्न हुआ। कोई भी अतिथि हमारे घर आ जाए तो कालिदास के इस काव्य से एक सीख ले लीजिए कि काव्यम यशसे अर्थ किते व्यवहार विदे, कि काव्य से हमें यश की प्राप्ति होती है, अर्थ की प्राप्ति होती है और व्यवहार ज्ञान मिलता है। व्यवहार ज्ञान क्या है कि कोई भी अतिथि यदि आपके सामने आ जाए, एकाएक आपके घर आ जाए, तो प्रीत है प्रीति प्रमुख वचनम, पहले तो आप प्रसन्न होइए, प्रीत है प्रसन्न हो जाइए। जैसे ही अतिथि आपके सामने आ जाए तो सर्वप्रथम प्रसन्न होइए। ये नहीं कि आप मुंह गुरा लें, नाक फुला लें। यह क्या है, उस अतिथि के मन में दुर्भावना होगी कि जाते ही अगर सामने वाला व्यक्ति प्रसन्न नहीं हुआ तो समझ जाइए अब हमारे यहाँ पर कोई इज्जत नहीं है। तो प्रीत है प्रीति प्रमुख वचनम, और प्रीति माने जिस वाक्य में, जिस वचन में, जिस वाणी में प्रेम भरा हो, ऐसी वाणी बोलिए। कोई अतिथि आ जाए सर्वप्रथम प्रसन्न होइए और प्रेम भरी वाणी से उसका स्वागतम व्याजहार है, स्वागत कीजिए। यह हमें व्यवहार ज्ञान मिल गया। उसी तरह उस यक्ष ने भी क्या किया, उस मेघ को देखा तो बोला कि प्रीत है प्रीति प्रमुख वचनम स्वागतम व्याजहार। सह यक्ष, अर्थात वह यक्ष क्या किया, उस बादल को देखकर, उस मेघ को देखकर प्रसन्न हुआ और प्रसन्न होकर प्रेम से युक्त, माने ऐसी वाणी जिसमें प्रेम हो, जैसे जिसमें प्यार हो, ऐसी प्यार भरी वाणी से स्वागतम व्याजहार, उस मेघ का स्वागत किया। तो चौथी लाइन का अर्थ आप तक पहुंच गया। तो ऊपर की लाइन में आ जाइए कि सप्रत्याग्रये कोटज कुसुमये, सप्रत्याग्रये कोटज कुसुमये कल्पितार्घाय यस्मै, कल्पित अर्घाय यस्मै। तो इसमें भी चतुर्थी है, इसमें भी चतुर्थी है कि जैसे हम लोग अर्घ देते हैं, पूजा पाठ करते हैं, दो यह, यह विशेषण है इसमई का, यस्मई कल्पितार्घाय, यह विशेषण है कि जब हम पूजा पाठ करते हैं तो जैसे घर से ही निकलते हैं तो हमारे जो कुल देवता होते हैं दूर से उन्हें प्रणाम कर लेते हैं, या हमें विंध्याचल की देवी को हमारे परिवार में ज़्यादा माना जाता है तो सर्वप्रथम हम उनका उनको प्रणाम करते हैं। जिस दिशा में होते हैं उस दिशा में जाकर हम प्रणाम करते हैं, उस दिशा की तरफ मुंह करके प्रणाम करते हैं। रास्ते में जा रहे हैं, यदि कोई मंदिर पड़ गया तो सर झुका लेते हैं, तो यही कल्पित अर्घ है कि हे ईश्वर, हमारे पास समय नहीं है, मुझे कोचिंग के लिए, पढ़ने के लिए कुछ ज़रूरी काम है, मैं रुक नहीं सकता, इसलिए मैं आपको दूर से ही प्रणाम करता हूँ। यही कल्पित है, काल्पनिक अर्घ है। क्लियर हो गया? तो उसी तरह वह मेघ भी कल्पितार्घाय पूजा करने के लिए अर्घ दिया। किसका अर्घ दिया? तो दिया है प्रत्यग्रही कुटुज कुसुमई। यह कुटुज कुसुमई का क्या है? विशेषण है। कुटुज कुसुमई प्रत्यग प्रत्यग्रही कहने का तात्पर्य है जो कुटज के कुसुम थे, कुटज के कुसुम थे या फूल थे, कुटुज के कुटज के कुसुम का अर्थ क्या होता है? पहाड़ी चमेली या चमेली कह लीजिए, या जो पहाड़ों में फूल उत्पन्न होते हैं कुटज के, तो ऐसे फूल, और वह फूल कैसे थे? प्रत्यग्रही, जो अभी अभी निकले हुए हैं, जिसके फूल कोमल है, जिसकी पत्तियां कोमल हैं, ऐसे फूलों से सह वह कौन? यक्ष है, काल्पनिक अर्घ दिया, माने काल्पनिक पूजा पाठ किया कि हे मेघ जी, हम आपको इस पहाड़ी चमेली के फूल से आपको अर्घ देते हैं, आपकी पूजा करते हैं। क्लियर हो गया? तो सप्रत्यग्रये कोटज कुसुमई, पूछ लेगा कुटज कुसुमई का विशेषण है प्रत्यग्रही, यस्मई का विशेषण है कल्पितार्घाय। क्लियर हो गया कि काल्पनिक जो होता है कि हे ईश्वर हमारी रक्षा करो, हे बाबा विश्वनाथ हमारी रक्षा करो। मंदिर तो है नहीं है, लेकिन हम यहीं से ही उस ईश्वर को याद करते हैं, क्योंकि कभी भी हम उनके दर्शन करने गए होंगे, उनको दर्शन किए होंगे, तो उनकी महिमा को जाने होंगे। तो उसी तरह हम लोग काल्पनिक अर्घाय करते हैं। और आज के पूजा पाठ में जो चीज़ें नहीं होती हैं, अमुक अमुक करके उस वस्तु का वह संकल्पित कर दिया जाता है। तो उसी तरह से दिया है सप्रत्यग्रये कोटज कुसुमय कल्पितार्घाय यस्मै। किसका स्वागतम व्याझार है, उस यक्ष ने स्वागत किया। किससे किया? पहला तो किया उन्होंने कि प्रीतः प्रीति प्रमुख वचनम। जैसे ही वह मेघ को देखा प्रसन्न हुआ, जैसे ही वह मेघ को देखा प्रसन्न हुआ। और मेघ को देखकर आम इंसान भी प्रसन्न होता है कि मौसम खुशनुमा हो जाएगा। दूसरा, प्रेम भरी या प्यार भरी वाणी बोला। पहले तो प्रसन्न हुआ, प्यार भरी वाणी को भी बोला, और उसके पास उस जंगलों में फूल फल नहीं थे, तो वह कुटज के कुसुमों से ही अर्थात पहाड़ी चमेली से ही वह कल्पित अर्घ दिया, अर्थात उसके सामने पूजे। जैसे हम सूर्यदेव को जल चढ़ाते हैं तो इसी तरह से तो जल चढ़ाते हैं, तो क्या वह सूर्य तक पहुंचता है?
कैसे पहुंचता है? बस एक काल्पनिक अर्घ कि हे ईश्वर, हम आपको जल चढ़ा रहे हैं, हमारा जल स्वीकार कीजिए। तो उसी तरह वह भाई वह पहाड़ पर है, मेघ उससे बहुत ऊपर है, तो मेघ तक फूल पहुंचने के लिए इसलिए यहाँ पर कालिदास ने क्या कहा? कल्पितार्घ, काल्पनिक अर्घ दिया कुटुज के फूलों से। क्लियर हो गया? तो पहल तीसरी और चौथी लाइन का अर्थ आपको पहुंच गया। अब आ जाइए ऊपर की लाइन में कि आखिर वह मेघ का स्वागत क्यों कर रहा है। समस्या अब उत्पन्न हुई कि इतना वह मेघ से प्रेम क्यों दिखा रहा है, मेघ को देखकर प्रसन्न क्यों हुआ, प्यार भरी वाणी से उसका स्वागत क्यों कर रहा है, पहाड़ी फूलों से कल्पित अर्घ क्यों दे रहा है। तो ऊपर की लाइनों में आ जाइए कि प्रत्यासन्ने न भसे दयिता जीवितालंबनार्थी। प्रत्यासन्ने नजदीक आने पर, क्या नजदीक आने पर? नभस सावन माह नजदीक आने पर। मेघ को देखा कब था? आषाढ़स्य प्रथम दिवसे, अर्थात आषाढ़ में तो प्रथम दिन ही वह मेघ को देखा। और प्रत्यासन्ने नभसी, और सावन मास के नजदीक आने पर था, आषाढ़ के कुछ दिन बीत जाने पर। क्लियर हो गया? और क्या उस बीत जाने पर क्या हुआ कि दयिता जीविता लंबनार्थी, दयिता माने यक्षणी, जीविता माने उसका जीवन चाहने के लिए, आलंबन आर्थी माने जानने। जैसे विद्यार्थी धनार्थी में, धनार्थी में अर्थी को चाहने वाला, धन को चाहने वाला, विद्यार्थी में जानने वाला। उसी तरह आलंबन मीन्स होता है सहारा, आलंबन मीन्स क्या होता है? सहारा, अर्थी माने देने वाला। क्लियर हो गया? तो दयिता जीविता लंबनार्थी अर्थात अपनी प्रियतमा को सहारा देने के कारण, अर्थात अपनी प्रियतमा को सहारा देने वाला यक्ष है। यह स का क्या है? विशेषण है। स का क्या है? विशेषण है। आखिर वह यह सब कार्य क्यों कर रहा है? प्रेम के वचन क्यों बोला, प्यार के वचन मेघ से क्यों बोला, प्रसन्न क्यों हुआ, फूल से उसका स्वागत क्यों किया? तो क्यों किया? क्योंकि वह अपनी प्रियतमा का जीवन बचाना चाहता है। कौन बचाना चाहता है? स। तो सह दयिता जीविता लंबनार्थी, अर्थात वह यक्ष अपनी पत्नी का जीवन बचाना चाहता है। क्या वहां पर कोई उसकी मुसीबत आ गई? मुसीबत नहीं आई। प्रत्यासन्ने न भसे दयिता, सावन माह नजदीक आ रहा है, इसीलिए वह अपनी प्रियतमा का, अपने यक्षिणी का, अपनी पत्नी का, अपनी कांता का जीवन बचाना चाहता है।
क्योंकि सावन माह में विरह बहुत दुखदाई होता है, कहीं हमारी प्रियतमा के प्राण न चले जाएं, इसीलिए वह मेघ को प्रसन्न कर रहा है। इसीलिए वह क्या कर रहा है, मेघ को प्रसन्न कर रहा है कि सदयिता जीविता लंबनार्थी, वह अपनी प्रियतमा के जान को बचाना चाहता है, क्योंकि सावन के माह में चारों तरफ मौसम हरा भरा हो जाता है, झूले झूलते हैं लोग, और जितने हमारे आज तक के गाने बने हैं सावन का नाम उसमें जरूर होगा। कुछ गानों को छोड़कर सावन शब्द का जरूर आया सावन झूम के, और इसी तरह से बहुत सारे आपको गाने होंगे, हमें तो याद नहीं है, लेकिन एक दो है, आया सावन झूम के है या सावन के झूलों ने। तो यह सब क्या है, जो हमारे राइटर थे, जो संगीतज्ञ थे, जो लेखक थे, इन्हीं सब चीज़ों को पढ़कर उन्होंने गाना बना दिया। यह बातें कालिदास बहुत साल पहले लिख दिए। क्लियर है? तो यहाँ पर बताया गया कि प्रत्यासन्ने नभसी, आखिर उसकी पत्नी के प्राण क्यों चले जाएंगे? क्या वहाँ कोई मुसीबत हो गई? क्या भूकंप आ गया? नहीं, सावन का माह नज़दीक आ रहा है। वह यक्ष भी जानता है सावन में जो हमारे मन के अंदर खुशहाली उत्पन्न होती है, जो हमारे अंदर खुशनुमा माहौल बनता है मन के अंदर, कहीं उसके वियोग में हमारी पत्नी के प्राण न चले जाएं, इसीलिए वह मेघ को देखकर क्या हुआ, प्रसन्न हुआ, प्यार भरा वचन बोला और कुटुज के कुसुमों से क्या किया, अर्घ दिया। कारण क्या था? क्योंकि प्रत्यासन्ने नभसे दयिता जीवितालंबनार्थे, अपनी पत्नी का जीवन बचाने के लिए वह क्या किया कि यह सब कार्य किया कि प्रेम से वचन बोला, प्रसन्न हुआ और कुटुज के कुसुमों फूलों को चढ़ाया। अब कारण क्या था कि क्योंकि सावन का माह नज़दीक आ रहा है, सावन में चारों तरफ मौसम हरा भरा हो जाता है, पेड़ हरे भरे हो जाते हैं, नदियाँ, नदियों में पानी आ जाता है, माने चारों तरफ मौसम हरा भरा गीला गीला हो जाता है। उसी तरह कि जब मौसम हरा भरा होगा तो हमारा मन भी हरा भरा होगा। जब कोई भी व्यक्ति एक जगह रहते रहते ऊब जाता है या उसकी मानसिक स्थिति थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है तो लोग मनोवैज्ञानिक के पास जाते हैं, मनोचिकित्सक के पास जाते हैं, क्षम्यताम, मनोवैज्ञानिक के पास नहीं, मनोचिकित्सक के पास जाते हैं। और मनोचिकित्सक उन्हें राय देता है कि आप कहीं बाहर घूम कर आए। बाहर घूमने का मतलब प्राकृतिक वातावरण में रह कर आए, आपका मन बदल जाएगा, आपके अंदर जो टेंशन है वह खत्म हो जाएगा। तो यह क्या है, यह सब चीज़ें पहले ही हैं, लेकिन हम लोग क्या है उस चीज़ों को पकड़ नहीं पाते, आकलन नहीं कर पाते। कालिदास ने जो है प्रत्यक्ष रूप से बता दिया।
यक्ष के माध्यम से कि प्रत्यासन्ने नभसे दयिता जीवितालंबनार्थे, अर्थात अपनी यक्षिणी का जीवन बचाने के लिए, अपने यक्षिणी के जीवन को सहारा देने के लिए कहीं वह हमारे वियोग में मर न जाए, इसीलिए वह बताया कि जीमूतेन स्वकुशलमयीं हारयिष्यन् प्रवृत्तिम। अर्थात अब वह अपनी कुशलता को भेज रहा है कि हे प्रियतमा, मैं सुखी हूँ, कुशल हूँ, अच्छे से हूँ। किसके द्वारा? जीमूतेन, अर्थात जीमूतेन माने मेघ, अर्थात बादल, अर्थात उसी मेघ से वह क्या कर रहा है, जीमूतेन तृतीया है कि उस मेघ के द्वारा स्वकुशलमयीं प्रवृत्तिम हारिष्यन भेजना चाहता है। वह अपनी कुशलता को उसी मेघ के द्वारा क्या कर रहा है, प्रवृत्ति माने वार्ता को, समाचार को, कि स्वकुशलमयी मैं सुखपूर्वक हूँ, कुशल हूँ, हाँ आपके वियोग में दुबला हो गया हूँ, जो हमारे हाथ का कड़ा था, कंगन था, कहीं गिर गया, वह गिरा, उसका एक कारण था कि आपके वियोग में गिरा। जब हमारी यह हालत है तो तुम उस अलकापुरी के महलों में कैसे रहती होगी, यह मैं अच्छी तरह समझता हूँ। इसीलिए वह जीमूतेन के द्वारा था, उस मेघ के द्वारा प्रवृत्तिम स्वकुशलमयी हारिष्यन, अपने समाचार की कुशलता को, अर्थात मैं स्वयं कुशल हूँ, स्वयं माने अपनी कुशलता को हारिष्यन भेज रहा है। क्लियर हो गया? तो यह इस श्लोक का भाव रहा कि प्रत्यासन्ने नभसे दयिता। कभी कभी पूछ लेगा नभस का अर्थ क्या है? सावन माह के, आषाढ़ के बाद आता ही क्या है? सावन आता है। तो किसके नजदीक आने पर? सावन माह के नजदीक आने पर कौन अपनी पत्नी को सहारा देना चाहता है? यक्ष देना चाहता है। दयिता जीविता लंबनार्थी, दयिता माने अपनी प्रियतमा को, जीवित आलंबन माने सहारा, अर्थी माने देने के लिए, कि उसका जीवन बचा रहे। इसीलिए वह बताया कि आठ माह बीत गए, उस यक्ष को कोई दिक्कत नहीं हुई, लेकिन वह जान रहा था कि अब सावन माह आने वाला है और सावन माह विरही लोगों के लिए बड़ा दुखदाई होता है, इसीलिए वह यक्ष परेशान था और मेघ का स्वागत किया। तो एक बात समझ जाइए कि यदि आपका कोई स्वागत कर रहा है, आपसे प्रेम से वचन बोल रहा है, तो कुछ ना कुछ आपसे काम लेगा। तो आ जाइए एक बार हमारे साथ वाचन कीजिए कि प्रत्यासन्ने नभसे दयिता।
जीवितालम्बनार्थी जीमूतेन स्वकुशलमयीं हारयिष्यन् प्रवृत्तिं सप्रत्यग्रे कोटज कुसुमै कल्पितार्घाय यस्मै प्रीतः प्रीति प्रमुख वचनं स्वागतं व्याजहारः। तो हम आशा करते हैं इस श्लोक का संपूर्ण अर्थ आपके पास पहुंच गया होगा। कुछ यस्मयी का विशेषण कल्पितार्घाय है और कुटुज कुसमयी का विशेषण प्रत्यग्रही है। स्वागतम का जो विशेषण है कि प्रीतः प्रमुख वचनम स्वागतम, माने प्यार भरी कैसी वाणी को स्वागत किया कि जिस वाणी में प्यार हो। उसी तरह प्रवृत्तिम का जो विशेषण है स्वकुशल मयी और दयिता जीविता लंबनार्थी सह का विशेषण है और प्रीतः भी सह का विशेषण। प्रसन्न कौन हुआ? सह। सह प्रीतः, वह प्रसन्न हुआ। कौन प्रसन्न हुआ? प्रीतः भी यक्ष का विशेषण है। तो सह प्रीतः प्रीति प्रमुख वचनम स्वागतम व्याजहार है। बीच में ये सब भी जोड़ दीजिए कि कुटुज कुसमयी प्रत्यग्रही कल्पितार्घाय यस्मयी कल्पितार्घाय कुटुज कुसमयी प्रत्यग्रही। तो जैसा आप विशेषण जोड़ते जाएं तो यहाँ पर जी मुतेन बादल अर्थात मेघ, और आगे दिया है नभसी प्रत्यासन्ने सद धातु है, और उसके बाद प्रति आंग उपसर्ग लगकर प्रत्यासन्ने बना कि नज़दीक आने पर, कौन सा माह नज़दीक आने पर? सावन माह। इसी प्रकार से प्रश्न बनेंगे। व्याजहार में कौन सा उपसर्ग है, धातु है, वी आंग ह्री धातु लगेगा, व्याजहार बनेगा अर्थात बोला। तो ये हमारा श्लोक रहा। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए। हाँ, चैनल पर यदि नए हैं तो जुड़िए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो बस आज के लिए इतना ही। नमः संस्कृताय। शुभ संध्या, शुभ रात्रि।